नमस्कार बच्चों, YouTube channel Sahitya Adhyayan पर आपका स्वागत है और आज हम देखने वाले हैं अपनी भाषा भारती की पाठ्य पुस्तक कक्षा सातवीं की, जिसे आज हम देखेंगे पाठ सात, जिसका नाम है नीति के दोहे। तो यहाँ पर कुछ नीति के दोहे यानी कि दोहे दिए गए हैं। दोहे एक छंद रचना है, जैसे अलग अलग छंद होते हैं अलग अलग मीटर्स होते हैं उनके अलग अलग मात्राएं होती हैं। तो छंद का एक प्रकार है दोहे। दोहे में दो पंक्तियाँ होती हैं, चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं। तो यहाँ पर कुछ दोहे हमको दिए गए हैं जिनके माध्यम से कुछ हमें अच्छी सीख प्रदान की गई है। तो यहाँ पर चार कवियों के दोहे दिए गए हैं। सबसे पहले कबीरदास जी के चार दोहे दिए गए हैं। तो चलिए हम पहले चार दोहे देखते हैं। पहला दोहा है इस पाठ में, यह ऐसा संसार है जैसा सेमल फूल, दिन दस के व्यवहार को झूठे रंग न भूल। तो देखिए यहाँ पर जो दोहा दिया है, सबसे पहले हम उसका संदर्भ प्रसंग व्याख्याएं देखेंगे तो हमें ये पूरे दोहे का मीनिंग भी समझ में आ जाएगा, साथ ही साथ हमारी संदर्भ प्रसंग व्याख्याएं भी कंप्लीट हो जाएंगी। देन हम इस पूरे पाठ के प्रश्नोत्तर देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले इस दोहे का हम संदर्भ देखते हैं। हम लिखेंगे, प्रस्तुत दोहा हमारी पाठ्य पुस्तक भाषा भारती के नीति के दोहे नामक पाठ से लिया गया है और इसके रचयिता कबीर हैं। प्रसंग में हम लिखेंगे, प्रस्तुत दोहे में कबीर ने मनुष्य को नाशवान संसार से सावधान किया है। ठीक है, व्याख्या हम लिखेंगे, कबीर मनुष्य को समझाते हुए कहते हैं कि यह संसार सेमल के फूल के समान क्षणिक है। देखिए वो कह रहे हैं यह ऐसा संसार है जैसा सेमल फूल, जैसे सेमल का फूल बहुत नाजुक होता है और क्षणिक होता है। ठीक है, क्षणिक यानी हमेशा रहने वाला नहीं, क्षण भर में नष्ट हो सकता है। ठीक है, जिस प्रकार सेमल का फूल देखने में तो सुंदर लगता है किंतु सारहीन होता है, शीघ्र ही नष्ट हो जाता है, उसी प्रकार यह संसार सुहावना तो लगता है किंतु उसका यह आकर्षक रूप क्षणिक है। इसलिए मनुष्य को संसार के थोड़े दिन के इस चमत्कार की चकाचौंध के भ्रम से बचना चाहिए। दिन दस के व्यवहार को झूठे रंगी न भूल। ठीक है, इस प्रकार से इसकी व्याख्या हो गई। चलिए अगला हम दोहा देखते हैं। अगला दोहा है, करता था सो क्यों किया, अब करी क्यों पछताए, और बोया पेड़ बबूल का तो अम्ब कहाँ से खाए। देखिए इसमें भी संदर्भ पूर्वानुसार पिछला वाला ही संदर्भ चलेगा, क्योंकि संदर्भ जो होता है इंट्रोडक्शन होता है उस पद्यांश का, उस दोहे का या उस कविता का जो होता है इंट्रोडक्शन होता है। तो इंट्रोडक्शन उसका तो पूरा एक ही है, एक ही जैसा चलेगा, क्योंकि उसके रचयिता का नाम, पुस्तक का नाम, पाठ का नाम, ये सब तो सिमिलर है ना, तो संदर्भ वही रहेगा। देखिए प्रसंग में क्या लिखेंगे हम, प्रसंग में लिखेंगे प्रस्तुत दोहे में कबीर ने करने से पहले सोचने के लिए कहा है। इसका देखिए व्याख्या देखते हैं कि व्याख्या है कि वो कह रहे हैं कि करता था सो क्यों किया, अब करी क्यों पछताए। तो कबीरदास जी कह रहे हैं कि मनुष्य को किसी के प्रति कोई भी काम करने से पहले अच्छी तरह विचार कर लेना चाहिए।
और गलत काम करने पर प्राप्त परिणाम को देखकर बाद में पछताना तो केवल मूर्खता है। तो कबीरदास जी आगे कह रहे हैं कि बोया पेड़ बबूल का तो अम्ब कहाँ से खाए, यानी कि अगर आपने कड़वा बबूल बो दिया है तो बदले में कड़वा फल ही पैदा होगा। यानी जैसी करनी वैसी भरनी, आप जैसा कर्म करेंगे वैसा ही तो परिणाम आएगा। इसलिए पहले कर्म करने से पहले ही सोच लो, पहले बीज बोने से पहले ही सोच लो कि इससे कौन सा फल मिलेगा। तो वो कह रहे हैं कि यदि तुम कड़वा बबूल बोओगे तो बदले में कड़वा फल ही पैदा होगा। आम की कल्पना अथवा उम्मीद भी करना बेईमानी है, अर्थात प्रत्येक मनुष्य को अपनी करनी के अनुसार ही फल प्राप्त होता है। देखिए अगले दोहे में कबीरदास जी कह रहे हैं, निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए, और बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाए। यहाँ पर कबीरदास जी का कहने का मतलब क्या है, संदर्भ तो पूर्व की तरह ही हो जाएगा, पहले वाला संदर्भ चलेगा। प्रसंग में लिखेंगे प्रस्तुत दोहे में निंदा करने वाले को मित्र बनाने की बात कही गई, यानी कि लोग, सभी लोग चाहते हैं कि हम उसको मित्र बनाएं, उससे फ्रेंडशिप रखें जो हमारी तारीफ करता हो, जो हमारी भलाई कहता हो, करता नहीं बल्कि कहता हो, गुणगान गाता हो, जो हमारे, जो हमारी चापलूसी करता हो। लोग अक्सर उसी को मित्र बनाते हैं, बस तारीफ सुनने के लोग भूखे रहते हैं। लेकिन वास्तव में हमारा सच्चा हित, हित चिंतक या फिर शुभ चिंतक कौन है? वह जो हमारी बुराई करता है, क्योंकि जो व्यक्ति बुराई करता है उससे हमारे अंदर के गुण दोष हमें पता चलते हैं और उसके बाद हम अपने आप में सुधार ला सकते हैं, या बुराई करने से हम और अच्छा करने के लिए प्रेरित होते हैं। तो इसलिए बुरा करने वाले को अपना मित्र बनाना चाहिए। यहाँ पर कबीरदास जी कह रहे हैं कि निंदक नियरे राखिए, अपने पास में, नियरे यानी पास में निंदकों को रखिए, अपने जो है बुराई करने वालों को, अपने निंदक को, अपने क्रिटिक्स को अपने पास में हमेशा रखो। आंगन कुटी छवाए, ठीक है, आंगन और कुटी कुटिया में छबा कर, वो कबीरदास जी कहते हैं कि मनुष्य को सदैव अपनी निंदा करने वाले का स्वागत करना चाहिए, उसे अपने पास रखना चाहिए। और क्या कह रहे हैं कि बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाए, यानी कि ये निंदक, ये निंदा करने वाले, क्रिटिस क्रिटिकिज्म क्रिटिसिज्म करने वाले तो कैसे होते हैं? वास्तव में निंदा करने वाला व्यक्ति बिना पानी और साबुन के तुम्हारे व्यवहार में से तुम्हारे दोषों को दूर कर तुम्हारे स्वभाव को स्वच्छ और कोमल बना सकता है। यानी बिना साबुन और बिना पानी के ही हमारे स्वभाव को, हमारे आचरणों को, हमारे कर्मों को और अच्छा बना देते हैं। देखिए अगला दोहा है, अति का भला न बरसना, अति की भली न धूप, और अति का भला न बोलना, अति की भली न चूप। यानी ना तो ज़्यादा बरसना भला है। सबसे पहले प्रसंग देख लेते हैं, संदर्भ वही रहेगा। प्रसंग है प्रस्तुत दोहे में कबीर ने किसी भी चीज़ की अति को, यानी ज़्यादा को, हद से ज़्यादा को बेकार बताया, गलत बताया। तो कबीरदास जी कहते हैं कि मनुष्य को सामान्य एवं संतुलित व्यवहार करना चाहिए। जिस प्रकार पानी की आवश्यकता प्रत्येक जीवधारी को होती है, जल ही जीवन है, हम सब जानते हैं, किंतु आवश्यकता से अत्यधिक अधिक और अथवा अत्यधिक वर्षा से प्रलयकारी बाढ़ आ जाती है। आपने देखा कई जगह पानी की वजह से बाढ़ भी आ जाती है, वही पानी जीवन है और वही पानी मृत्यु भी बन जाता है। तो अति का भलना भला ना बरसना, अति की भली ना धूप, और अति की धूप भी भली नहीं होती। धूप भी सब प्राणियों के लिए आवश्यक है, लेकिन जब वही ज़्यादा आवश्यकता से ज़्यादा तेज आ जाए तो क्या होगा मनुष्य का? मनुष्य झुलसने लगेगा। तो ज़रूरत से ज़्यादा धूप भी मनुष्य और पेड़ पौधों को झुलसाने लगती है, मार डालती है। और अति का भला ना बोलना और अति की भली ना चुप, यानी ज़्यादा बोलना भी मूर्खता की निशानी माना गया है, तथा समय पर ना बोलना, चुप रहना भी, चुप्पी भी नुकसानदेह हो सकती है। ठीक इसी प्रकार मनुष्य को किसी भी कार्य की अति से बचना चाहिए और लिमिट से हर कार्य को संतुलन बना के करना चाहिए। जहाँ पे जैसी आवश्यक होता हो वहाँ पर वैसा प्रयोग मनुष्य को ज़रूर करना चाहिए। ठीक है, अगला देखिए, अगले दोहे जो हैं नीति के दोहे में रहीम दास जी के दोहे दिए गए। तो रहीम दास जी के दोहे में पहला दोहा है, तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पिय ही न नी पान, कही रहीम पर काज हित, संपत्ति संचय सुजान। तो यहाँ पे संदर्भ देखिए बदल जाएगा, संदर्भ लिखेंगे प्रस्तुत दोहा हमारी पाठ्य पुस्तक भाषा भारती के niti ke dohe नामक पाठ से लिया गया है, यहाँ तक तो समान है, और इसके रचयिता बदल जाएंगे, इसके रचयिता रहीम हैं। ये हो गया संदर्भ। अब देखिए प्रसंग क्या चलेगा। तो प्रस्तुत दोहे में रहीम ने सज्जन पुरुषों की तुलना वृक्ष व तालाब से की है। तो देखिए व्याख्या लिखेंगे, यहाँ पर रहीम दास जी क्या कह रहे हैं, तरुवर फल नहीं खात है और सरवर पिए है न पान, यानी कि असंख्य मीठे व सरस फलों से लदे वृक्ष अपने फल को स्वयं नहीं खाते और अथाह जल को स्वयं में समेटे हुए तालाब अपना पानी ना स्वयं नहीं पीता है ना। वे सदैव औरों का ही भला करते हैं। क्या सरोवर अपना पानी खुद पीता है क्या? और क्या तरुवर यानी वृक्ष क्या अपने फल खुद खाता है? कभी देखा है कोई वृक्ष अपने फल खुद खाता? नहीं। सरोवर अपना पानी खुद पीता? नहीं। दूसरों को देने के लिए कभी मना करते हैं? हमेशा दूसरों को ही अपनी संपत्ति लौटाते हैं, दूसरों का भला करते हैं। और आगे लिखा है, कही रहीम पर काज हित संपत्ति संचय सुजान। रहीम दास जी कहते हैं कि ये सज्जन लोग यदि अपने पास धन एकत्रित भी करते हैं तो परोपकार के हेतु ही करते हैं। कई बार हमें सच्चे संत अच्छे लोग भी हमें संपत्ति या धनवान दिखाई देते हैं। कार से जाते हुए भी अच्छे संत हमें दिखाई दे सकते हैं, या अच्छी टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ करते हुए, कंप्यूटर्स का इस्तेमाल करते हुए भी हमें अच्छे पर्सन, संत महात्मा सज्जन दिखाई दे सकते हैं। फिर हम सोचेंगे अरे यार ये तो संत है, धर्मात्मा है, महापुरुष है, इसको कंप्यूटर्स का कार का क्या काम, लेकिन वो उसका यूज़ भी अच्छे काम के लिए कर रहे हैं, ये भी तो हमें देखना चाहिए। तो कभी-कभी जो अच्छे ट्रस्ट से या अच्छे आ, संत धर्म आदि चीज़ों से जुड़े हैं वो भी इन चीज़ों का यूज़ करते हैं, वो भी सुख सुविधा से रह सकते हैं, उनका सुख सुविधा रहना मना नहीं है, लेकिन बस वो सुख सुविधा का यूज़ किस लिए कर रहे हैं ये भी हमें गौर करना चाहिए। ठीक है, तो सज क्या लिखा है, ठीक उसी प्रकार सज्जन लोग दूसरों के कार्यों को पूरा करने के लिए अर्थात परोपकार हेतु धन एकत्रित करते हैं। ठीक है, अगला दोहा है, एक साधय सब सधय सब साधे सब जाए, रहीमन मूल सींची वो फूले फले अघाए। तो यहाँ पे संदर्भ तो पूर्व की तरह रहेगा। प्रसंग में प्रस्तुत दोहे में रहीम ने मूल की महत्ता पर प्रकाश डाला, यानी जड़ को, जड़ को संभालना चाहिए, इस पर प्रकाश यहाँ पर रहीम ने डाला है। देखिए व्याख्या है, रहीम दास जी कहते हैं कि जिस प्रकार वृक्ष के मात्र एक स्थान मूल यानी कि जड़ को सींचने से पूरा पेड़ फलता फूलता है, ठीक उसी प्रकार मनुष्य को किसी एक मूल आधार को साधना चाहिए।
एक मूल के साधने पर सब अपने आप ही सध जाते हैं। जड़ को पकड़ने पर पूरा पेड़ हरा भरा हो जाता है। आप एक एक पत्ती को सींचने की सींचने की कोशिश करो और फिर सोचो कि पेड़ हरा बना रहा है, जड़ को तो सींचो ही नहीं तो पेड़ हरा भरा नहीं रहेगा। लेकिन आप जब जड़ को सींचोगे तो पूरे पेड़ का वही आधार है, पूरे पेड़ में पानी जाएगा, पूरे पेड़ में पोषण जाएगा और पेड़ हरा भरा रहेगा। तो इसीलिए यहाँ पर जड़ को सींचने की बात की गई है। एक है साध है, एक को साध लो सब सध जाएंगे, और सब साधे सब जाए, और सबको साधने की कोशिश करोगे तो सब चले जाएंगे। एक एक पत्ती को पानी डोलो डो, दोगे, जड़ को नहीं दोगे तो पूरा पेड़ जाएगा, और केवल जड़ को दोगे तो पूरे पेड़ में चला जाएगा। इसलिए यहाँ पर एकेश्वरवाद पर जोर दिया गया है कि जो ईश्वर है वो एक है। जो अनेक देवी देवताओं की ओर भटकेगा उसको कुछ प्राप्त नहीं होगा, वो मंजिल उसको मिलेगी नहीं। आधा रास्ता इधर गया, आधा उधर गया, आधा इधर गया, आधा उधर गया, अपने लोभ या लालच के कारण। लेकिन जो एक ईश्वर को पकड़ कर रखेगा, जो परब्रह्म परमेश्वर हैं, भगवत गीता आदि शास्त्रों में, पुराणों में जिनका वर्णन आता है, वो जो ईश्वर हैं, जो वेदों में जिनका वर्णन आता है, तद विष्णु परमम पदम सदा पश्यन्ति सूर्या, जब हम अध्ययन करेंगे तब हमें पता चलेगा कि वो परब्रह्म परमेश्वर कौन है। तो हमें उनको जब पकड़ के चलेंगे, एक को पकड़ के चलेंगे तो सब सद जाएंगे, क्योंकि सब उनके विराट विश्व रूप में समाये हुए हैं, जो कि हम भगवत गीता में देख सकते हैं। भगवत गीता में जब अर्जुन को विश्व रूप भगवान ने दिखाया तो उसमें बताया कि सब उन्हीं में समाये हुए हैं। तो एक है साध है सब सद है, और सब साधे सब जाए, और रहीमन मूलय सींची वो फूले फले अगाए। इसलिए रहीमदास जी कहते हैं कि मूलय सींची वो, मूल को जड़ को सींचो, फूले फले अगाए, इसी से फूल फूलेगी फलेगी। ठीक है, इसके विपरीत सबको साधने की हालत में सब कुछ चला जाता है, अर्थात कोई भी कार्य नहीं बनता। अगला दोहा है देखिए रहीमदास जी का, बड़े बड़ाई ना करें, बड़े ना बोलें बोल, रहीमन हीरा कब कहे लाख टका मेरो मोल। तो यहाँ पे संदर्भ तो पूर्व की तरह ही है। प्रसंग है प्रस्तुत दोहे में रहीम ने मनुष्य को बड़ बोले बन से बचने की सलाह दी है। क्या कह रहे हैं रहीमदास जी यहाँ पे? तो रहीमदास जी कह रहे हैं कि बड़े बड़ाई ना करें, बड़े ना बोले बोल। जो वास्तव में बड़े होते हैं, जो वास्तव में महान होते हैं, वो बड़ाई नहीं करते अपनी, और बड़े बोल नहीं बोलते। जैसे हम ग्रंथों में देखें तो राम और रावण का जब युद्ध हो रहा तो भगवान राम मंद मंद मुस्कान थी उनके चेहरे पर, वो युद्ध लड़ रहे थे। कभी कभी निराशा भी आती थी, लेकिन दुख भी आता, तकलीफ भी आती थी, क्रोध भी आता था, लेकिन वो शांति से युद्ध लड़ते थे। ना उनके मुख पर अपशब्द आते थे, ना उनके मुख पर बहुत तेज हंसी आती थी, ना उन वो किसी का मजाक उड़ाते थे। लेकिन इसके विपरीत जब रावण युद्ध लड़ रहा था तो रावण के मुख पर जो था अट्टहास था बहुत तेज, और रावण जो है अपमान करता था दूसरी सेना का। रावण के अंदर अहंकार था, वो बड़े बड़े बोल बोलता था, दूसरे को नीचा दिखाते हुए तपस्वी, भिखारी, ऐसे ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करता था, वानर वगैरह, पशु वगैरह। लेकिन भगवान श्री राम शत्रु के सैनिक को भी सम्मान देते थे, और साथ ही साथ उन अपने मुख पर भी वो ज़्यादा ये नहीं कि ज़्यादा कुछ बड़े बोल बोल रहे हो, अपनी तारीफ डींग हाँक रहे हो, ऐसा भगवान राम कभी नहीं करते थे। वो कर्म में यकीन रखते थे, करके दिखाने में यकीन रखते थे, बोलने में नहीं। तो बड़े बढ़ाई ना करें, जो वास्तव में बड़े होते हैं, महान होते हैं, वो अपनी बढ़ाई नहीं करते। और बड़े ना बोलें बोल, बड़े बोल नहीं बोलते, क्योंकि रहीमन हीरा कब कहे, जो हीरा होता है वो कब अपने मुंह से अपनी तारीफ करता है, कब कहता है कि लाख टका मेरो मोल, कि मेरा मोल जो है वो लाख टके का है, लेकिन फिर भी दुनिया जानती है कि हीरा कितना महंगा है। वो कभी अपनी तारीफ तो नहीं करता, है ना। उसका आकलन खुद लोग कर लेते हैं अपने आप, उसका आकलन समाज खुद कर लेता है उसके कर्मों से, उसके गुणों से। इसीलिए रहीमदास जी कहते हैं कि जो महान है उसको बड़े बोल नहीं बोलने चाहिए। तो रहीमदास जी कहते हैं कि हीरा अमूल्य रत्न होते हुए भी अपने मूल्य का आकलन स्वयं नहीं करता, बल्कि सामान्य पत्थरों की भांति पड़ा रहता है। ठीक उसी प्रकार महान व्यक्ति भी कभी ऊंचे बोल नहीं बोलता और ना ही स्वयं ही अपनी प्रशंसा में ऊंची ऊंची बातें बनाता है। इस प्रकार से हो जाता है। इसके बाद अगले दोहे जो तीन दोहे हैं वो तुलसीदास जी के द्वारा लिखे हुए हैं। तो तुलसीदास जी का पहला दोहा है यहाँ पे, तुलसी काया खेत है मनसा भयो किसान, और पाप पुण्य दो बीज हैं बुवे सो लुने निदान। यानी यहाँ तुलसीदास जी क्या कह रहे हैं, सबसे पहले पढ़ने से पहले हम संदर्भ देखेंगे। संदर्भ है, प्रस्तुत दोहा हमारी पाठ्यपुस्तक भाषा भारती के niti ke dohe नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता तुलसीदास जी हैं। प्रसंग में हम लिखेंगे, प्रस्तुत दोहे में तुलसीदास ने कहा है कि जैसा बोओगे वैसा काटोगे, जैसा पेड़ बीज लगाओगे वैसा पेड़ निकलेगा। कहा, इस कहावत पर उन्होंने बल दिया है। ठीक है, तो व्याख्या इसकी क्या होगी, तुलसीदास जी कह रहे हैं कि मानव का शरीर जो है किसान की उपजाऊ भूमि अर्थात खेत के समान है। कह रहे हैं ना वो कि तुलसी काया, काया यानी शरीर, खेत है, और मनसा भयो किसान, मन जो है वो खेत खेत किसान के समान है। ठीक है, काया जो है शरीर जो है वो खेत के समान है। तो मन जो है एक मेहनत का किसान है। और आगे कह रहे हैं कि पाप पुण्य दो बीज हैं, पाप यानी अच्छे बुरे कर्म और पुण्य यानी अच्छे कर्म, दोनों बीजों के समान है। और बुवे सो लोने निदान, जो जैसा बोएगा वैसा पाएगा, है ना। कि मन जो है वो किसान के समान है। इस मन, मन रूपी किसान इस शरीर में जैसे कर्मों को बोता है शरीर रूपी खेत में, वैसा फल उसे मिलता है। तो पाप और पुण्य दो बीज हैं जिन्हें अपने विवेक के अनुसार किसान को अपने खेत में बोना है। यदि वह पाप का बीज बोएगा तो प्राप्त होने वाली फसल अनिष्टकारी होगी, किंतु यदि वह पुण्य के बीज अपने खेत में बोएगा तो कड़े परिश्रम से प्राप्त फसल अत्यंत शुभकारी होगी। अब यह मनुष्य के स्वयं के हाथ में है कि वह कैसा फल प्राप्त करना चाहता है। अगला दोहा है, मिथ्या माहुर सज्जन है खलह गल, गरल समसाच, और तुलसी छुअत पराई ज्यों पारद पावक आँच। यहाँ पर देखिए संदर्भ तो पहले वाला ही चलेगा, प्रसंग में देखिए लिखेंगे, प्रस्तुत दोहे में तुलसीदास जी ने सज्जन और दुर्जन के स्वभाव का वर्णन किया है कि अच्छे व्यक्ति और बुरे व्यक्ति का स्वभाव कैसा होता है। तो व्याख्या में देखिए लिखेंगे, तुलसीदास जी कहते हैं कि सज्जन लोगों के लिए असत्य विष के समान होता है। मिथ्या माहुर सज्जन है, मिथ्या यानी झूठ, माहुर यानी विष के समान, सज्जन है यानी अच्छे लोगों के लिए। तो अच्छे लोगों के लिए झूठ जो होता है वो जहर के समान होता है। और खलह गरल समसाच, और खल यानी दुर्जन व्यक्ति के लिए गरल समसाच, सच्चाई जो होती है वो गरल यानी विष के समान कष्टदायक होती है, वो सच्चाई को नहीं सुन पाता। और लिखा है कि तुलसी छुअत पराई ज्यों पारद पावक आँच, यानी कि तुलसीदास जी कहते हैं कि जिस प्रकार दोनों के स्पर्श के मात्र से ठीक वैसे ही दूर हो जाते हैं, यानी कि जो सज्जन व्यक्ति होता है वो झूठ के स्पर्श से दूर हो जाता है और जो दुर्जन व्यक्ति होता है वो सच्चाई के स्पर्श से वैसे ही दूर हो जाते हैं, जिस प्रकार आग की ऊष्मा पाकर पारा दूर हो जाता है। कहने का तात्पर्य कि सज्जन से झूठ और दुर्जन से सत्य सदैव ही दूर रहते हैं। अगला दोहा है, देखिए, जड़ चेतन गुण दोषमय विश्व कीन करतार और संत हंस गुण गहाई पय परिहरिवारी विकार। तो यहाँ पर देखिए संदर्भ तो पहले की तरह ही है, पहला ही वही चलेगा जो तुलसीदास जी का शुरू हुआ है। और प्रसंग देखिए, प्रस्तुत दोहे में तुलसीदास जी ने भगवान द्वारा रचित संसार को गुणों और दोषों से युक्त बताया है। ठीक है, तो व्याख्या देखिए, तुलसीदास जी कह रहे हैं कि ईश्वर द्वारा रचित इस संसार में गुण और दोष समान रूप से व्याप्त हैं। जड़ चेतन गुण दोषमय विश्व कीन करतार, भगवान ने संसार को जड़ चेतन जीव गुणों और दोषों से युक्त बनाया है। सब कुछ हर प्रकार की जो यहाँ पर जो है अपोजिट अपोजिशन मिलेगी आपको। जड़ है तो चेतन है, गुण है तो दोष है, नायक है तो खलनायक है, अच्छाई है तो बुराई है, सत्य है तो असत्य, सब कुछ मिक्स है यहाँ पर। ठीक है, एक तरफा भगवान ने इस दुनिया की रचना नहीं की है, लेकिन परंतु जो सज्जन लोग हैं वो हंस की तरह जल रूपी बुराई छोड़कर दूध को, दूध रूपी गुण को ग्रहण कर लेते हैं। जैसे सज्जन लोग हैं उनके पास उनके पास विवेक है, उनके पास बुद्धि है कि उन्हें क्या ग्रहण करना है, इस दुनिया में सब कुछ है। ऐसे ही संत हंस गुण गाए पय परिहरि वारी विकार, जिस प्रकार से हंस गुण रूपी पय यानी दूध को गाय यानी ग्रहण कर लेता है और परिहरि यानी छोड़ देता है, वारी यानी पानी रूपी विकार यानी बुराई को। जैसे हंस जो है पानी को छोड़कर दूध ग्रहण कर लेता है, ऐसे जो सज्जन लोग हैं उनको बुराई छोड़कर अच्छाई को ग्रहण कर लेना चाहिए। दुनिया में तो सब कुछ है। आगे के दोहे वृंद के हैं, तो वृंद का पहला दोहा है, विद्या धन उद्यम बिना कहो जो पावे कौन, और बिना डुलाए ना मिले जो पंखा को पौन। यहाँ पे संदर्भ क्या होगा? प्रस्तुत दोहा हमारी पाठ्य पुस्तक भाषा भारती के नीति के दोहे नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता कविवर वृंद हैं। प्रसंग में हम लिखेंगे कि प्रस्तुत दोहे में परिश्रम के महत्व पर प्रकाश डाला गया है। देखिए व्याख्या क्या होगी। वृंद कहते हैं कि जिस प्रकार गर्मी के समय में बिना पंखे को डुलाए पौन यानी कि पवन हवा का आनंद नहीं मिल सकता, ठीक उसी प्रकार विद्या रूपी धन को बिना परिश्रम के प्राप्त नहीं किया जा सकता। विद्या धन उद्यम बिना, उद्यम यानी परिश्रम के बिना, कहो जो पावे कौन, कहो किसने पाया है, और बिना डुलाए ना मिले, बिना हिलाए नहीं मिलती। ज्यों पंखा को पौन, जैसे पंखे की पौन यानी पवन हवा नहीं मिल सकती बिना हिलाए बिना परिश्रम किए, ऐसी बिना परिश्रम के विद्या का धन भी नहीं मिल सकता। अगला दोहा है वृंद का, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, और रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। तो यहाँ पे संदर्भ पहले वाला ही रहेगा पूर्व की तरह।
और इसका प्रसंग होगा, प्रस्तुत दोहे में कवि वृंद ने निरंतर अभ्यास के चमत्कारिक परिणामों के बारे में बताया है। व्याख्या होगी, कविवर वृंद कहते हैं कि जिस तरह मामूली रस्सी के कुएं के पत्थर पर निरंतर आने जाने, ऊपर नीचे होने से पत्थर तक घिसने लगता है, अर्थात उस पर निशान पड़ जाते हैं, ठीक उसी प्रकार लगातार अभ्यास करने से मूर्ख से मूर्ख मनुष्य भी चतुर व गुणी बन सकता है। अतः मनुष्य को किसी भी कार्य में वांछित सफलता की प्राप्ति के लिए सतत यानी कि हमेशा प्रयास और निरंतर अभ्यास करते रहना चाहिए। करत करत अभ्यास के, हमेशा अभ्यास करते रहने से जड़मति हो तो सुजान, जो जड़मति है, जो मूर्ख है, वो भी सुजान यानी बुद्धिमान हो जाता है। रसरी आवत जाते, जिस प्रकार रस्सी के आने जाने से सिल पर परत निशान, पत्थर पर भी निशान पड़ जाते हैं, पत्थर भी जो है वो चूरा होने लगता है। ठीक है, ऐसे ही मेहनत का फल है। अगला श्लोक है, अगला दोहा है, सज्जन तजत न सजनता कीने दोष अपार, ज्यों चंदन छेदय तरु सुरभित करे कुठार। यानी कि जो सज्जन संदर्भ तो पूर्व की तरह है, प्रसंग है प्रस्तुत दोहे में कवि ने सज्जन लोगों के सज्जनता न छोड़ने के गुण का वर्णन किया है। व्याख्या है, देखिए कविवर वृंद कहते हैं कि सज्जन लोग कभी भी अपनी सज्जनता नहीं त्यागते, चाहे उनके प्रति वैसा कैसा भी कठोरतम व्यवहार क्यों ना किया जाए। ऐसे लोगों का स्वभाव चंदन के उस वृक्ष के समान होता है जो उसको काटने वाली कुल्हाड़ी के दोषों को क्षमा करके उसे भी अपनी सुगंध से सुगंधित कर देता है। देखिए लिखा है ना, सज्जन तजत न सज्जनता, सज्जन लोग अपनी सज्जनता को तजते नहीं है, छोड़ते नहीं है। और कीनिश दोष अपार, कितने भी दोष करो, कितने भी उनके ऊपर आघात करो, जैसे कि चंदन का पेड़ होता है, जो चंदन छेदे तरु, अगर कुछ कोई चंदन के पेड़ को छेदे यानी काटता है तो सुरभित करे कुठार, चंदन उसको बदले में बुरा नहीं करता बल्कि उस कुठार को, उस कुल्हाड़ी को ही सुगंधित कर देता है, खुशबू आने लगती है उसमें। ठीक है, इसके बाद ये दोहे तो यहाँ पर कंप्लीट हो गए। अब niti ke dohe में घाघ और भड्डरी के द्वारा लिखी गई मौसम और कृषि संबंधी कहावतें हैं। तो दो कहावतें यहाँ पर दी गई हैं। पहली कहावत है, कल से पानी गर्म हो चिड़िया नहावे धूर, और अंडा ले चींटी चले तो बरखा भरपूर। यहाँ पर संदर्भ में कहा है, प्रस्तुत कहावत हमारी पाठ्य पुस्तक भाषा भारती के नीति के दोहे नामक पाठ से ली गई है। इसके रचयिता घाघ और भड्डरी हैं। प्रसंग, प्रस्तुत पंक्तियों में प्रकृति में होने वाले परिवर्तनों को भांपकर भविष्य के मौसम की संभावना को आंका जा सकता है। यहाँ पर मौसम को समझने के बारे में हमें सलाह दी गई, कैसे समझा जा सकता है। तो क्या कहा है, कल से पानी गर्म हो, यानी कि कलशों में पानी जब गर्म होने लगे, और चिड़िया नावे धूल, चिड़िया जब जो है धूल से नहाने लगे, और अंडा ले चींटी चले, और जब चींटी अंडों को लेकर जाने लगे, ठीक है, चींटियों का समूह ग्रुप में चींटियां चलने लगे लाइन से बहुत सारी, और अंडे लिए हों वाइट वाइट अपने हाथों में, तो समझ लो क्या होने वाला है, तो बरखा भरपूर, तो फिर बारिश होने वाली है। देखिए अब व्याख्या को इसमें कैसे लिखेंगे, किस तरीके से लिखेंगे? तो प्रस्तुत कहावत में कहा गया है कि जब कलसे का पानी गर्म हो जाए, चिड़िया धूल में नहाने लगे, चींटी अंडा लेकर चलने लगे, तो भरपूर वर्षा होने की संभावना रहती है। और डेफिनेटली होती है, ये पहचान है। मनुष्य अभी तक नहीं पहचान पाया, मनुष्य का विज्ञान विकसित होना हो, लेकिन जीव जंतुओं का विज्ञान वर्षों से, संवतों से विकसित है, ये पहचान है। ईश्वर ने जो, ईश्वर की जो रचना है उसमें विज्ञान कितना भरपूर है, मनुष्य जो है अब तक जाके इतना बुद्धिमान नहीं हो पाए जितने ईश्वर के बनाए हुए जीव जंतु हैं। ठीक है, अगला जो है मैदे गेहूं ढेले चना, ये कहावत है। तो इसमें संदर्भ पूर्व की तरह ही है। प्रसंग है किस प्रकार की मिट्टी में कौन सी फसल बोई जाए, इसका वर्णन अत्यंत सरल शब्दों में किया गया है। तो व्याख्या है, इस कहावत में कहा गया है कि मैदे की तरह बारीक मिट्टी में मैदे गेहूं, गेहूं और ढेलेदार मिट्टी में ढेले चना, ढेलेदार मिट्टी में चने की फसल बोने से पैदावार अच्छी होती है। यानी कि जो मैदे की तरह बारीक मिट्टी है उसमें तो गेहूं बोने चाहिए और ढेलेदार जो मिट्टी होती है उसमें चने की फसल बोनी चाहिए, तब पैदावार अच्छी होती है। क्या कहा है, मैदे गेहूं ढेले चना। इस प्रकार से यहाँ पर जो है हमने कठिन व्याख्याएं जो हैं, संदर्भ प्रसंग सब कुछ समझ लिए, पूरे हमने दोहों के अर्थ जान लिए, अच्छे से हमें ये दोहे समझ में आ गए होंगे। और बस हम इस वीडियो को यहीं विराम देंगे। अब प्रश्न उत्तरों को जो है हम अगले वीडियो में करेंगे। इस वीडियो की लंबाई भी काफ़ी ज़्यादा हो गई है, चैप्टर भी काफ़ी बड़ा था, हमने ये अच्छे से समझ लिया है। संदर्भ प्रसंग व्याख्याएं तो हमारी हो ही गई हैं, वो भी आपके लिए परीक्षा के लिए उपयोगी है, उन्हें आप कर लीजिए। प्रश्न उत्तर हम आपको अगले वीडियो में दे देंगे। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।